नमस्कार, मैं विकास आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल पे स्वागत करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम मेनली जो बात करेंगे वो आपको Bihar state power company limited जो बिजली विभाग द्वारा एक वैकेंसी निकाला गया है, मेनली हम बात करेंगे क्लर्क वाला जो पोस्ट है उसके बारे में, ठीक है। क्योंकि उसके बारे में जो सिंपल जो पोस्ट है आपको, जिसमें सिंपली जो ग्रेजुएट है किसी भी सब्जेक्ट से, वो लोग, वे लोग उस फॉर्म को भर सकते हैं। क्योंकि पिछला बार उस वैकेंसी को भरे हुए थे, एग्ज़ाम दिए थे अच्छे से, और उसके बारे में जो है पूरा full details इसमें जो है बात करेंगे। और बाकी जो टेक्निकली जो पोस्ट है, आईटीआई वगैरह जो भी है, उसके बारे में इस वीडियो में बात नहीं करेंगे। सिर्फ <clears throat> और सिर्फ क्लर्कियल जो पोस्ट है, पोस्ट का जो नाम है आपको कॉरेस्पॉन्डेंस क्लर्क और उसके बाद स्टोर असिस्टेंट, इसी के बारे में बात करेंगे। पिछले बार में जो 2018 में इसका जो वैकेंसी आया था वो आया था ऑफिस असिस्टेंट का वैकेंसी आया था, ठीक है। उसमें भी अप्रॉक्स इतना ही सीट था जितना अभी आया हुआ है। तो पिछला वाला जो था <clears throat> आपको कटअप भी एक, एक अच्छा कटअप गया था, एवरेज मार्किंग कटअप गया था। वैसे अगर नॉर्मलाइज करके बताएं आपको कटअप गया था पिछला बार में 74 पॉइंट समथिंग गया था। 74 पॉइंट समथिंग जो था वो एक दो डिजिट नहीं था, 13 डिजिट तक जो है कटअप गया हुआ था। 13 डिजिट अगर जो होगा आप, आपके ग्रुप में कोई सीनियर होगा उससे पूछिएगा, आपको बताएगा। <clears throat> क्योंकि हम उस समय आ, हम खुद उस उस फॉर्म को फिल किए हुए थे। एक हज़ार रुपया लगता था उस फॉर्म को फिल करने में लगा था। 2018 में फॉर्म आए हुए था। अभी 2024 में जो है 1500 रुपये कर दिए हुए हैं, 500 रुपये बढ़ा दिए हुए हैं बिहार सरकार फॉर्म को भरने में, ठीक है। पहले जो है <clears throat> मात्र एक हज़ार रुपया लिया था और उस टाइम में जो कंपटीशन था ना वो नॉर्मल कंपटीशन था, ठीक है। मतलब नॉर्मलाइज करके कट ऑफ जो है तिहत्तर चौहत्तर नंबर गया हुआ था। जैसे बी सी टू का गया था आपको सेवेंटी फोर पॉइंट समथिंग था, बी सी वन का गया था seventy three point something, thirteen digit तक था वो, ठीक है। जैसे रेलवे का देखते होंगे रिजल्ट जब आता है तो आपको थोड़ा थोड़ा करके जो है मतलब seventy three point nine eight seven two four करके जो है थर्टीन डिजिट तक रहता है, वैसे गया हुआ था। तो वही चीज़ है। और सेवेंटी फोर जो है वो भी बी सी टू का गया हुआ था और seventy six seventy six point something जो है यू आर का कटअप गया हुआ था, जहाँ तक हमको याद है, क्योंकि हम बी सी टू में थे उस टाइम में, बी सी टू में थे तो मतलब हमको याद है बी सी टू का जो है कितना कटअप कैसे कैसे गया हुआ था। हमने फॉर्म भी भरा था और एग्ज़ाम भी दिया था और कहाँ फेल हुए थे आपको ये भी बताएंगे, जहाँ आप लोग फेल नहीं होइएगा, ठीक है। फॉर्म इसका एग्ज़ाम हुआ था हमको जहाँ तक याद है कि जून के महीने में तेईस चौबीस पच्चीस तीन दिन एग्ज़ाम हुआ था।
तेईस, चौबीस, पच्चीस जून में एग्ज़ाम हुआ था। और उसी महीने में सात या आठ तारीख को मेरी दादी एक्सपायर की हुई थी। तो हम लमसम एक महीना जो है आ कर के घर पे रहे थे। और घर में जानबे करते हैं कि जब कोई एक्सपायर कर जाता है या कुछ होता है तो पढ़ाई लिखाई तो दूर की बात है, कुछ भी सही से नहीं चलता है, ढंग से होता नहीं है। तो उस टाइम में हमको जहाँ तक याद है, अभी याद आ रहा है कि लड़का डायरेक्ट हम जा कर के एग्ज़ाम में, जैसे जिस दिन काम काम काज होता है ना, उसके जस्ट कल हो कर के डायरेक्ट हम जा कर के एग्ज़ाम दे दिए थे आपको, जिसमें हम मात्र जो है पॉइंट के अप्रॉक्सीमेटली जो पॉइंट वाला डिजिट वाला जो नंबर होता है, तेरह डिजिट जो बताए हैं आपको seventy three seventy four point something, उसमें हम जो है बाहर हुए थे, ठीक है। और बाहर होने का मेन रीज़न क्या था कि हम <clears throat> एक महीना घर पे आकर के रह गए थे और वहाँ पे उस टाइम में हम लोग तैयारी कर रहे थे रेलवे का। दो हज़ार अठारह में रेलवे का वैकेंसी आया हुआ था और और कुछ इसी तरह से और भी कोई वैकेंसी था जिसका तैयारी कर रहे थे, जिसमें हम लोग इंग्लिश नहीं पढ़ पाए थे, एक दिन भी इंग्लिश नहीं पढ़े थे। <clears throat> और दूसरा कि करेंट भी एक महीना जब हम घर पे रहे थे तो करेंट भी नहीं पढ़ पाए थे, जिसके कारण से उसमें कुछ मिनिमम जो मार्जिन से हम लोग का रह गया था। तो इसी बारे में जो है <clears throat> खैर कोई बात नहीं, इस बार आया है, आप लोग भरिएगा, जहाँ दिक्कत होगा वहाँ सारा चीज़ बताएंगे इसमें भी आपको। और इसका सिलेबस बहुत ही अच्छा है दोस्तों। और इसमें सीट वही है 150 और 80 सीट है। जैसे दो टाइप का पोस्ट है इसमें, एक आपका पोस्ट है कॉरेस्पॉन्डेंस क्लर्क का और दूसरा स्टोर असिस्टेंट का, दोनों सेम ही पोस्ट है। और जिसका ज़्यादा नंबर आएगा वो कॉरेस्पॉन्डेंस क्लर्क का पोस्ट लेगा, और जिसका थोड़ा सा कम नंबर आएगा, मतलब उसी पॉइंटे में ये मत समझिएगा कि दो चार नंबर का हेर फेर रहेगा, नहीं, तो उसका जो है स्टोर असिस्टेंट का पोस्ट उसको मिलेगा। तो वही चीज़ है। और दोस्तों ये इसमें एक ख़ास बात ये है कि आपको दो से तीन महीने में ये पूरा क्लियर हो जाएगा कि आपका नौकरी होगा या नहीं होगा। मतलब जैसे अभी अगला महीना में फॉर्म भराएगा अप्रैल में, और उसके बाद जो है मई <clears throat> last या जून, जून में तो फाइनली एग्ज़ाम हो ही जाएगा। इसको इलेक्शन से कोई मतलब मतलब नहीं रहेगा। इसको पिछला बार जो एग्ज़ाम लिया था सीफी जो कंपनी है वो लिया था, इस बार कौन लेगा उसको पता नहीं है अभी फ़िलहाल, लेकिन फिर भी अनुमानता मान के चलिए जो जैसे जो बेल्ट्रॉन ये सब जो एग्ज़ाम लेता है वो ले लेगा, तुरंत जो है रिजल्ट दे देगा आपको। मुश्किल से पंद्रह से बीस दिन में रिजल्ट दे करके उसी रिजल्ट में आपको पता चल जाएगा कि मेरा होना है नौकरी या नहीं होना है। तो ये पहले मतलब पंद्रह सौ रुपया लगता है, मतलब पंद्रह सौ रुपया बहुत ही मोटा रकम होता है स्टूडेंट्स के लिए, लेकिन फिर भी जो है और के अपेक्षा ज़्यादा ही अच्छा इसलिए हम मानते हैं इस चीज़ को, क्योंकि जो चार चार साल पाँच पाँच साल लगाता है तो उसके याद में लोग जो है पागल हुए रहते हैं। वो मतलब उससे अच्छा बेहतर है ये कि मतलब तीन महीने में सब चीज़ क्लियर हो गया, हुआ तो हुआ, नहीं हुआ तो नहीं हुआ। और मात्र अगर अभी से अभी से आपके पास टाइम है, आ, अभी दो तीन दो महीना टाइम है, अप्रैल और मई, दो महीना नहीं डेढ़ महीना ही मान के चलिए, कम से कम डेढ़ महीना। और डेढ़ महीना अगर आप बढ़िया से पढ़ लेते हैं तो इसको आप निकाल सकते हैं, जिसका जिनका तैयारी पहले से ऑलरेडी है, ठीक है। और इसमें हम एक एक चीज़ जो है आपको गाइड कर सकते हैं अच्छे से, कहीं कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। इंग्लिश का वैसे जो हम अभी जो देखिए, मेरा इंग्लिश क्लास कराने का एक ये भी मतलब है कि जो भी अभी बहुत सारा जो भी वैकेंसी आ रहा है उसमें इंग्लिश जो है ज़्यादा जो है पूछा जा रहा है। तो आप अगर इंग्लिश कर लेते हैं अच्छे से क्लास वाइज क्लास, मतलब <clears throat> एक डेढ़ हज़ार वर्ड इधर याद कर लेते हैं, या एंटोन साइनोनिम्स हो गया, उसके बाद में वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो गया, या और भी जो आपका आइटम्स फ्रेज हो गया, इसमें जितना सारा सिलेबस है वही आपको हर जगह पढ़ना है। तो ये सब कर लेते हैं। जैसे देखिए एंटोन वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, एरर डिटेक्शन है, एरर कॉमन एरर जो होता है वो, आइटम्स फ्रेज हो गया, पैसेज कंप्रीहेंशन आपको ये वो पूछता है पाँच नंबर के, बीस नंबर का टोटल इंग्लिश पूछेगा, इसमें पंद्रह से बीस नंबर का पूछेगा, और पंद्रह से बीस नंबर का आपको आ, ये क्या बोला जाता है हिंदी भी पूछेगा। तो ये सब जो है, और बेसिक कंप्यूटर है जो भी पंद्रह पंद्रह नंबर का पूछेगा। और उसके बाद रीजनिंग है, रीजनिंग बीस नंबर का पूछता है, मैथ आपको बीस नंबर का पूछता है। आ, उसके बाद में जी के जी एस है, बीस के अप्रॉक्स में पूछेगा। टोटल क्वेश्चन सौ पूछा हुआ था, सौ क्वेश्चन में अगर आप इसमें पैंसठ से सत्तर, सत्तर करीब करीब, अभी तो खैर हमको लगता है कि पचहत्तर के अप्रॉक्स में अगर नंबर लाते हैं तो चांसेस रहेगा होने का, क्योंकि बहुत सारा लड़का जो है ना पंद्रह सौ रुपये लगा के फॉर्म भरना, आ, उसको लगता है कि पंद्रह सौ रुपये लगा के फॉर्म भरना बहुत टफ काम होता है, तो इसमें बहुत कम लड़का फॉर्म अप्लाई करता है, मुश्किल से आ, मतलब दस हज़ार पंद्रह हज़ार ऐसे ही लड़का अप्लाई करता है, इससे ज़्यादा अप्लाई नहीं करता है। पिछला बार की बात बता रहे हैं, इस बार आप देखिए कितना अप्लाई करता है। इस बार भी जो है हमको नहीं लगता है कि ज़्यादा अप्लाई होने वाला है। इसमें एक ख़ास बात और है कि आप दो साल अगर जॉब कर लेते हैं, जैसे अभी जॉब अभी ज्वाइन किए, तो आपको बीस हज़ार के अप्रॉक्सीमेटली जो है रुपया मिलता है, जैसे ज्वाइन कीजिएगा उस टाइम में। और ये दो साल तक प्रोबेशन पीरियड होता है। तो दो साल प्रोबेशन पीरियड केवल कहने के लिए, जैसे एक लिखा होता है कि हाँ इस पीरियड में हटा देगा या करेगा, कुछ हटाता वटाता नहीं है दोस्तों। बहुत सारे लड़के जो उसमें जॉब कर रहे हैं ऑलरेडी, जो हमारे संपर्क के हैं, जॉब कर रहे हैं। कुछ तो लड़के देखिए, दो चार लड़के धांधली वांधली से भी गए हुए थे, जिनको हम जानते भी हैं, भले जो है वो बताएगा नहीं कि हाँ कैसे हुआ था, कैसे वो प्रोसेस में गया, लेकिन इसमें ऐसे ऐसे लड़के आपको दिखेंगे जिनको पढ़ाई वढ़ाई से मतलब नहीं होता है, वो जॉब कर रहे हैं, ठीक। तो खैर इस सब चीज़ को हम लोग नहीं मानेंगे, चलिए दस परसेंट उसके लिए हटा देते हैं। फिर भी जो है आपके पास इसमें बहुत कम लड़के होते हैं जो फाइट आपको देते हैं। पिछला बार की कहानी बता रहे हैं, इस बार थोड़ा सा टफ आपको देखने को मिलेगा कि थोड़ा बहुत रहेगा इसमें। और हम तो कहेंगे कि जो भी लोग फॉर्म भरने वाले हैं, जो तैयारी कर रहे हैं ना, वो इस फॉर्म को भर देंगे। पंद्रह सौ रुपया लगेगा, मानते हैं इस चीज़ को, लेकिन भर दीजिएगा, ज़्यादा आपके लिए बेहतर रहेगा। और और क्या इसमें है, दो साल जो है ना, दो साल के बाद आपका जॉब जो है इसमें सेवेंथ पे कमीशन जो है उसके उस उसके आधार पे जो है आपको कम से कम जो है चालीस हज़ार रुपया से पैंतालीस हज़ार रुपया पेमेंट हो जाता है दो साल के बाद। फर्स्ट आपको दो साल तक बीस बीस के करीब करीब बीस से बाईस तेईस ऐसे करीब करीब पेमेंट मिलेगा, ठीक है। बहुत ही अच्छा जॉब है, इसमें आपको ज़्यादा काम वाम नहीं करना होता है। और अगर आपके मन में कुछ होगा तो नीचे लिखिएगा, नीचे जो है कमेंट कर दीजिएगा। एज आपको इक्कीस से स्टार्टिंग है, लास्ट जो है अगर आप जनरल you are से हैं तो आपको जो है सैंतीस साल मिलेगा, लड़की हैं तो चालीस साल है you are से। बाकी जो है ओबीसी हैं, मतलब ओबीसी में दोनों में से कोई भी बी सी वन या टू, तो तीन साल उन उन लोगों को एक्स्ट्रा मिलता है। एस सी एस टी के लिए पाँच साल एक्स्ट्रा मिलता है। और इसमें <clears throat> ठीक है, एक ही मात्र एग्ज़ाम है, एक ही एग्ज़ाम में आपका क्लियर हो जाना है। एक एग्ज़ाम दीजिएगा, अगर हुआ तो हुआ, नहीं हुआ तो नहीं हुआ। और इसमें क्या है, और मोड ऑफ सिलेक्शन वही बोले, एक ही एग्ज़ाम होगा और एक एग्ज़ाम में जो है आपका ज़्यादा नंबर आएगा तो ऊपर वाला पोस्ट में जाइएगा। दो तरह का जो इसमें क्लर्कियल, दोनों क्लर्कियल ही पोस्ट है, क्लर्क वाला पोस्ट <clears throat> नहीं तो स्टोर कीपर में जाइएगा, स्टोर असिस्टेंट में, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा है। इसमें जो है आपको और क्या क्या एप्लीकेशन फ़ी वगैरह हो गया, शेड्यूल कास्ट डोमिस बिहार का होना चाहिए तब उसको रिजर्वेशन मिलेगा। बाकी यूआर के लिए कहीं पूरे भारत के पूरे <clears throat> मंग धरती धरती पे कोई भी भर सकता है, ठीक है। और भी आप लोग को अगर कुछ जानना होगा इसके बारे में तो आप हमसे ज़रूर नीचे जो है कमेंट करके बात कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, हम उसके ऊपर जो है बात करेंगे। नहीं तो लाइव भी जो है हम कर सकते हैं इसके ऊपर वीडियो, ठीक है। आप जो है कमेंट कीजिएगा, हम इसका एक एक चीज़ पे जो है वीडियो बनाएंगे, ठीक है। बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन पूछता है, ये मत सोचिएगा कि बहुत हार्ड टफ, ऐसा कुछ नहीं है, नॉर्मल क्वेश्चन पूछेगा आपको। और भी कोई जानकारी होगा हम आपको वीडियोज़ के माध्यम से देंगे, लेकिन फ़िलहाल जो है आप जब क्वेश्चन पूछिएगा तो हम ज़्यादा अच्छे बेहतर से जो है बता सकते हैं, क्योंकि ये तो जब हम इस साइड से वीडियो बनाते हैं तो हमको उतना ये नहीं होता है कि क्या मतलब लड़का लोग का क्या क्या क्वेश्चन हो सकता है। जितना मेरे मन में आया वो चीज़ जो है हम आपको बता दिए। लाइव करेंगे इस पर, ठीक है, आप कमेंट कीजिएगा, लाइव करेंगे रात में, उसके बाद इस पर जो है ज़्यादा हम वीडियोज़ बढ़िया से बनाएंगे, आपका आपके हर सवालों का जवाब अच्छे से देंगे। और इसका दोस्तों हम वर्ड मीनिंग ये सब करा रहे हैं, आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। अंग्रेजी तो कम से कम ज्वाइन कर लीजिएगा जो इसके लिए भी तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। जो हम कराएंगे डेढ़ से दो महीने में, इससे बाहर भाई नहीं जाने वाला है, ठीक। तो आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है दोस्त, धन्यवाद।